तो गणपती बप्पा मोरे आज जी हाँ गणेश उत्सव पर एको फेंडली गणपती की मूर्ती तो आपने बहुत देखी होंगी लेकिन आज हम आपको एको फेंडली गणेश जी का मंडप दिखाने जा रहे हैं कैसा ये मंडप है आप देखिए जगमक रोश्णी में नहाए ये बप्पा के मंडप है जिन में सब के प्यारे गणपती विराजमान होंगी बहत खुबसूरत मन को मुह लेने वाले ये मंडप बहत खास हैं ये सुन्दर तो हैं लेकिन इने और भी खास बनाता है इनका इको फ्रेंडली होना जी सही सुन रहे हैं ये इको फ्रेंडली मंडप है अब तक आपने इको फ्रेंडली गड़पती की मूर्थियों तो बहुत देखी होंगी अब मंडप भी देख लीजिए बहुत ही ज्यादा लोग इस तरह के इस मंडप को पसंद कर रहे हैं आपको दिखाते हैं किस तरह से अलग-अलग तरह के अलग-अलग साइज के यहां पर आपको ये मंडप दिखाए देंगे जिन्हें मखर कहा जाता है शुरुवात किया छोटे गनेज भक्तों के लिए घर-घर के लिए वो डेकरोशन इतना गनेज भक्तों को पसंद आया फिर सारवजनिक मंडल साथ में आये बोले हमें भी एको-फ्रेंडली का काम करना है उनके लिए बड़ी-बड़ी जाकिया बनाए जैसे ये इस साल महराश्रो में प्लास्टिक और थर्माकॉल बेन होने के बार मंडप सजाना पंडालों के लिए सबसे बड़ी चुनौती है ऐसे में ये मंडप लोगों के लिए बहत अच्छा विकल्प है इन मंडपों को कार्ट बोर्ट की मदद से बनाया गया है ये मंडप ना जर्फ इको फ्रेंडली हैं बलकी इने अगले साल के लिए समाल कर भी रखा जा सकता है और दोबारा इस्तमाल में लिया जा सकता है इनकी खासियत है कि इने फोल्ड करके कहीं भी रख सकते हैं जिससे ये ज़ादा जगए नहीं घिरते यही वज़य है कि विदेशों में भी इनकी मांग बढ़ रही है मुंबई से पंकरमिश्णा टीम न्यूजनेशन और महराश में गणेश उच्चव को लेकर लोगों में काफी उच्चा भी देखने को मिल रहा है और इस बार बपा की एको फ्रेंडली गणपती आकर्शन का केंदर भी बनी हुई है मुंबई में दिव्यांग बच्चे और महिलाइ से बापपा की मूर्तियों को अपनी कारिगरी से भव रूप देते ये बच्चे बिहत और फास एको फ्रेंडली गणपती बना रहे ये की मूर्टियां हैं, जिन्हें इस तरह से गंबले में रख कर जो है वो आप अपने घर लेकर जा सकते हैं, इसकी बकाइदा इस तरह से इस बॉक्स में इस गिफ्ट बॉक्स में इसकी रैपिंग होती है और उसके बाद सबसे खास बात ये है कि गंपती बपा को विसरजन करने की कोई जरुवत नहीं है जब ये गमले में होते हैं उस गमले में आप अगर हरोज पानी दालेंगे तो बपा की मुर्ती के साथ जो है वो तुलसी के सीट्स जो है वो भी अंदर दाले गए हैं यानि कि अपने आप इस गमले में तुलसी का पौधा जो है वो कुछ दिन बाद वो अपने आप निकल कर आएगा तो यह जो खास बच्चे हैं जो special children हैं यहाँ पर बहुत खास काम कर रहे हैं और इस काम को जो है वो बहुत ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं और यहाँ पर जो मूर्तियां बनाई जा रही है इनकी दिमान भी बहुत ज़्यादा है बापा की यह मूर्तियां एको फ्रेंडली हैं इन मूर्तियों को विसरजित नहीं किया जाता बलकि तुलसी के बीच के साथ गमले में डाला जाता है पाणी डालने से मूर्ति की मिट्टी गमले में ही घुल जाती है और तुलसी के बीच से नया पौधा उपता है बच्चे अब अपने काम में इतने पारंगत हो गए हैं कि इन्हें किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं कोई बच्चा बपा की मूर्ति को पेंट कर रहा है तो कोई उस पर एम्रोइटी का काम कर रहा है सुबह ये साड़े नोब बज़े शुरू करते हैं बच्चे शाम तक पूरी शाम होते होते पूरे गणपती इनका बारा से तेरा पिसस हो जाते है और क्या इनको इनको इन्स्टरेशन की चरोवत पड़ती है ये काफी परफेक्ट हो गए है काफी दिनों से ये काम कर रहे है थोड़ी थोड़ी कभी-कभी पड़ती है लेकिन नहीं देखेंगे तो भी इनके ऊबर पूरा डालेंगे काम इन तस्वीरों को देखने के बाद ये तो कहना ही पड़ेगा कि इन स्पेशल बच्चों की शारेरी कमजोरी भी इनके रहा का रोड़ा नहीं बन पाई पंकर्ज मिश्रा, News Nation, मुंबई और खबरे आगे भी जारी हैं लेकिन जाते जाते आपको बता दे की खबरों को और विस्तास दे जानने के लिए आप News Nation की वेबसाइट www.newsnation.in पर लॉग इन कर सकते हैं हमारे फेस्बुक पेस से भी आप जुड़िये, News Nation की यूटीब चानल को भी आप जरूर सब्सक्राइब करिए हर जरूरी खबर के लिए News Nation की ट्वीटर हैंडल को भी फॉलो आप करिएगा पल-पल की ताज़ अपडेट पानी के लिए आप हमारा आप भी डाउनलोड कर सकते हैं तो बने रहे ये News Nation के साथ क्योंकि यहां खबरों का सलसला कभी नहीं थमता